हेलो बच्चों, स्वागत है आप लोगों के अपने YouTube channel Siksha Hub में। तो स्टूडेंट्स, हम लोग फिर से आ चुके हैं और आज इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे किस टॉपिक को, उपसर्ग और प्रत्यय को। जैसे कि आपका डिमांड था, इसके पहले वाले जो लेक्चर हम आपको दिए थे समास का, और उसमें समास से रिलेटेड चीज़ें कुछ हम आपको वहाँ पे जिक्र किए, और ऐसा यही सही है कि अगर आप उपसर्ग और प्रत्यय को जानते हैं तो आप समास में कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिसको आप आसानी से कवर कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, आपका यह डिमांड था कि सर आप मुझे उपसर्ग और प्रत्यय नहीं पढ़ाए हैं। तो बाबू देखिए, आज उपसर्ग और प्रत्यय पे ही यह पूरा लेक्चर है। तो आप डेडिकेटेड होकर इस लेक्चर को ध्यानपूर्वक एकाग्र होकर इस लेक्चर को देखेंगे और इसमें जो भी हम पॉइंट्स बताएंगे उसे ज़रूर नोट करेंगे। तो आप रेडी हैं? मुझे उम्मीद है कि आप रेडी होंगे। तो स्टूडेंट, ऐसे मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनको यह बात मालूम नहीं है। तो आप एक बात जान जाइए कि हिंदी जो है हमारा बहुत ही आसान सब्जेक्ट है और यहाँ से आप आसानी से अपने नंबर को प्राप्त कर सकते हैं। तो इसलिए इसको हल्के में ना लेकर इस पर अच्छा से फोकस करके इसको कवर कर लें, इसको कंप्लीट कर लें, ठीक है। और तो चलिए शुरू करते हैं अपने लेक्चर को, और उसमें भी हम लोग कुछ बातें करते चलेंगे, बट अभी टॉपिक पे आते हैं हम लोग अपने। देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं उपसर्ग को, उसके बाद हम लोग देखेंगे अपने प्रत्यय को, ठीक है। तो चलिए हम लोग उपसर्ग से ही शुरू करते हैं। क्या स्टूडेंट, यह आपको हम बता दें, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। पहले देखिए, उपसर्ग के डिफिनेशन के मतलब डिफिनेशन को जान जाते हैं पहले कि उपसर्ग आखिर किसे कहते हैं, उपसर्ग क्या है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए, उपसर्ग यानी वह लघुत्तम अवयव शब्दांश जिनका खुद में तो कोई अर्थ नहीं होता, पर यह दूसरे शब्द के आगे जुड़कर उनको नया अर्थ देने की क्षमता रखते हैं। इसे यदि आप आसानी आसानी से समझना चाहते हैं तो इसे देखें। विद्यार्थी, आपको हम बता दें, यह एक ऐसा अव्यय है जो किसी शब्द के आगे लगकर इस, देखिए हम आपको बता देते हैं कि यह किसी शब्द के आगे लगकर उस शब्द को, क्या जिस शब्द के आगे लगेगा उस शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देता है। प्यारे विद्यार्थी, एक बात जानिएगा, जो आपका यह उपसर्ग है, क्या यह जो आपका उपसर्ग है, उपसर्ग है, इसका कोई अर्थ नहीं होता है। क्या? इसका कोई अर्थ नहीं होता है, अर्थ नहीं है, ठीक है, नहीं है। आप यहाँ से कंफर्म हो जाइएगा, यह उपसर्ग जो है आपका, इसका कोई अर्थ नहीं होता है, बट लेकिन यह किसी शब्द के आगे अगर लग जाता है तो उसके अर्थ में परिवर्तन कर देगा। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे देखेंगे तो आप समझ पाएंगे। देखिए यहाँ पे उपसर्ग धन अन्य शब्द, यानी कि यह नया शब्द बन जाएगा। चलिए इसको एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे तो आपको और अच्छा से समझ में आएगा। देखिए यह कोई बड़ा नहीं है, कुछ ऐसा नहीं है कि आप नहीं समझ पाएंगे, लेकिन इसको समझने के लिए आपको ध्यान से इस लेक्चर को देखना होगा, तो आप इजी में आसान से समझ लेंगे, इजीली वे में, ठीक है। देखिए उपसर्ग का यह एक ट्रिक है। मैं इसको इस तीन लाइन को लेकर आया हूँ। फर्स्ट लाइन है हमारा, यह हमारा सेकेंड लाइन है और यह हमारा थर्ड लाइन है। इस तीनों लाइन को अगर आप आराम से कवर कर लेते हैं तो मेरा सुनिएगा कि आप इजी वे में कहीं पे भी अगर आपको दिखे तो आपका नज़र पड़ते ही आप उपसर्ग को पहचान लेंगे बहुत ही इजी वे में, ठीक है। तो यह क्या क्या है देखिए, अ, आव और अप, सॉरी उप है, अप है, अपी, अपी है, अभि है, अति है, अधि, अनु, सम, सु, नी, वी, निर। नीर में हलंत है, निस में हलंत है, दूर इसमें भी हलंत है, उसके बाद दुस, प्र, परा, प्रति, परि, ये जितने भी हैं यह यह सब के सब हमारे उपसर्ग हैं। और यह उपसर्ग किसी शब्द के आगे अगर लग जाती हैं तो वह उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। क्या स्टूडेंट मुझे बताइएगा अभी का कोई अर्थ है? अगर आप जानते हैं तो ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अभी का कोई अर्थ नहीं निकल सकता, इसका कोई अर्थ है, है ही नहीं। देखिए जैसे कि निस, निस का भी कोई अर्थ नहीं है। अधि, अधि का क्या अर्थ होगा बाबू? कुछ नहीं, इसमें इस, इसका कुछ अर्थ ही नहीं निकलेगा। तो जो अर्थ नहीं निकलता है वही हमारा उपसर्ग हो जाता है, क्योंकि उपसर्ग का कुछ भी अर्थ नहीं निकलता है, इसका मीनिंग कुछ होता ही नहीं है। और जैसे कि आप इसके डिफिनेशन को भी देख लिए होंगे, तो चलिए इसकी एग्जाम्पल को दिखाएंगे तो आप ज़्यादा ही समझ पाएंगे। देखिए जन्मजात है, ठीक है, क्या है हमारा यह जन्मजात है, इसमें कौन सा उपसर्ग है अगर हम आपसे पूछ लें तो आप बताइएगा ज़रा कि जन्मजात में कौन सा आ, आ, सॉरी सॉरी स्टूडेंट, मेरे प्यारे विद्यार्थी, सॉरी, जन्मजात नहीं है, अजन्म है, अजन्म क्या है, आजन्म है। और तो मुझे बताइएगा कि इसमें कौन सा ऐसा उपसर्ग है। तो देखिए स्टूडेंट, अगर आजन्म को आप यहाँ से लाएंगे तो बाबू मैं आपको बताया हूँ कि उपसर्ग का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, लेकिन किसी शब्द में। तो स्टूडेंट क्या बताओ कि शब्द का कोई अर्थ होता है या नहीं होता है? तो बाबू होता है, क्योंकि शब्द जो शब्द हमारे पास रहेंगे उसका कुछ ना कुछ अर्थ निकलेगा। तो ये स्टूडेंट अगर कोई भी वर्ड आपके सामने आए और उसको आप दो भाग में कैट दो भागों में खंडित करेंगे और खंडित करेंगे तो एक भाग का अगर अर्थ ना निकले आगे वाला भाग का और दूसरे वाले भाग का अगर अर्थ निकल जाए तो आप समझ लेना कि जिसका अर्थ नहीं निकल रहा है वही हमारा जो है उपसर्ग है। यह कैसे होगा तो देखिए स्टूडेंट, आप ज़रा ध्यान से समझेंगे तो आप समझ पाएंगे। यहाँ पे लिखा है आजन्म, तो बाबू आप आ को अलग कर दो और जन्म को अलग कर दो, जन्म को अलग कर दो। इससे बेहतर ट्रिक कोई कुछ हो ही नहीं सकता है, इससे बेहतर ट्रिक कुछ हो ही नहीं सकता है। पूरा कॉन्सेप्चुअल है, इसको आप अगर समझ पा रहे हैं और नहीं भी समझ पा रहे हैं, अगर कोशिश कर रहे हैं और समझ जाते हैं तो बेस्ट है आपके लिए, बेस्ट। ठीक है स्टूडेंट। तो देखिए आ जो है आ हमारा उपसर्ग है और यह जन्म है जो हमारा शब्द है। तो देखिए जन्म से तो कुछ ना कुछ अर्थ निकल रहा है ना, हमारा निकल रहा है, लेकिन इस आ से हमारा कुछ अर्थ निकल नहीं रहा है। लेकिन आज जन्मा, अगर यह उपसर्ग हमारे जन्म में जाकर जुड़ जा रहा है तो इसका अर्थ डायरेक्ट बदल जा रहा है, यह आज जन्मा हो जा रहा है, जन्मा से आ जन्मा हो जा रहा है। तो इसमें हमारा आ प्रत्यय उपसर्ग है। ठीक है, क्या है? आ उपसर्ग है। समझ गए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल को देखते हैं ताकि इससे भी कई ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको समझ में आ सके। ठीक है, तो देखिए थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो ये भी कंप्लीट हो जाएगा और इससे भी प्रश्न आपके अच्छा खासा बनता है हिंदी में। देखिए आमरण, ठीक है, आमरण, जैसे कि आपको मैं बताया हूँ कि इसको दो भाग में खंडित करने का कोशिश कीजिए, लेकिन इसमें यह ध्यान आप ज़रूर देंगे कि अगर आपको उपसर्ग चुनना है, स्टूडेंट सुनिएगा, अगर आपको उपसर्ग चुनना है तो आपका उपसर्ग आगे लगता है, जो शब्द दिया रहेगा उसके आगे उपसर्ग आता है, ना कि पीछे। पीछे जो आता है हमारा प्रत्यय होता है। इसको उपसर्ग को कंप्लीट करने के बाद इसी लेक्चर में हम लोग प्रत्यय को भी देखेंगे, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं किस पे, तो बाबू हम लोग बात कर रहे हैं इस उपसर्ग पे, और उपसर्ग जो है हमारा शब्द के आगे लगा रहा है। तो ये स्टूडेंट अगर आप इसको अगर दो भागों में खंडित करते हैं तो देखो क्या आ रहा है, आ और यहाँ पे मरण आ रहा है। क्या आ रहा है? मरण आ रहा है। तो स्टूडेंट क्या मुझे बताना कि इसका कुछ ना कुछ अर्थ तो अर्थ तो है, लेकिन इसका कुछ अर्थ नहीं है। आप ऐसे खंडित करने का कोशिश करना कि जो दूसरे भाग में आए उसका कुछ ना कुछ अर्थ निकले उस शब्द का, और पहले जो आए उसका अर्थ नहीं निकल सके। तो जैसे कि आ है, इसका कुछ अर्थ नहीं है, तो यह आ हमारा उपसर्ग है, लेकिन यहाँ पे आपको लिस्ट में आ नहीं दिख रहा होगा तो आप कंफ्यूज हो रहे होंगे। यहाँ से मैं मिस कर गया हूँ, आप यहाँ पे ऐड ज़रूर कर लेंगे। अ के बाद आ भी एक है जिसको आपको याद करना है बाबू। इसे अगर याद कर लेते हैं और याद करने के साथ साथ जो मैं कॉन्सेप्ट यहाँ पे बता रहा हूँ कि दो खंड में खंडित करना है और दूसरे वाले को देखना है कि इससे कुछ अर्थ निकल रहा है इस शब्द से या नहीं। बाबू मैं गारंटी लेता हूँ अगर आपको उपसर्ग चुनने को देगा कि बताइए कि किसी भी शब्द में उपसर्ग क्या है, मान लेते हैं कि कोई भी शब्द दे तो उसमें उसको दो भागों में खंडित करेंगे तो अगर खंडित करते हैं तो दो खंडन निकलेगा, तो एक का तो मैं गारंटी लेता हूँ कि जो दूसरे वाला होगा उसका कुछ ना कुछ अर्थ ज़रूर निकलेगा, और अर्थ निकल गया तो और जो बच गया वही हमारा उपसर्ग हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि जितना कोशिश मैं किया हूँ आपको समझाने का, आप ज़रूर समझोगे, निश्चित समझे ही होंगे। उसके बाद बाबू देखिए आता है हमारा निर्बल। क्या आता है? निर्बल आता है। अब बताइए आप इसको कैसे खंडित करेंगे? क्या आप इसको कैसे खंडित करेंगे? अब आपका इसमें कुछ चलेगा ही नहीं। तो मैं आपको बताता हूँ, आप आराम से खंडित कर लेंगे। आप यहाँ पे देख रहे हैं निर्बल लिखा है, लेकिन यहाँ पे अगर आप इसको इस चार्ट को याद रखेंगे तो आराम से आपको मालूम है निर जो है, निर यहाँ पे देखिएगा निर जो है हमारा यह उपसर्ग होता है। तो जैसे ही यह शब्द आपको दिखेगा तो आप झट से देखेंगे कि यहाँ पे हम अगर निर और जोड़ यानी कि धन बल करते हैं तो हमारा इस बल का कुछ ना कुछ सार्थक रूप निकल रहा है, सार्थक अर्थ आ रहा है, लेकिन इस निर का कुछ अर्थ आ ही नहीं रहा है। और आप पहले से याद रखें हैं कि हमारा निर उपसर्ग होता है तो आप और ज़्यादा कॉन्फिडेंस होकर उस ऑप्शन को चूज लेंगे कि यही हमारा राइट आंसर होने वाला है। तो बाबू जो भी मैं बताता हूँ बहुत अच्छे तरीके से बताता हूँ, तो आप इस पे ज़रूर ध्यान देंगे और इसे समझेंगे। तो देखिए निर और यह हमारा बल जो हो जाएगा मिलकर दोनों निर्बल हो जाएगा, और निर्बल जो है एक अलग ही अर्थ देगा और बल जो है हमारा एक अलग ही अर्थ देगा। तो बाबू समझ रहे होंगे मेरे बात को तो अच्छा है, और नहीं समझ रहे हैं तो प्लीज़ स्टूडेंट आप कोशिश कीजिए हमारे बातों को समझने का और जो मैं इस लेक्चर में एक्सप्लेन कर रहा हूँ ना इसको समझने का, क्योंकि बाबू उपसर्ग अति आवश्यक है और प्रत्यय अति आवश्यक है। मैं कह रहा हूँ ना यहाँ से प्रश्न बनेंगे बनेंगे, ठीक है।
ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल को देखते हैं और मुझे उम्मीद है कि इतना अच्छे से समझा रहा हूँ तो मेरे प्यारे विद्यार्थी आप ज़रूर समझ रहे होंगे। चलिए थोड़ा सा मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करने का कोशिश कर रहा हूँ और अच्छे से बताने का कोशिश कर रहा हूँ। देखिए बी देश है, आप बाबू यहाँ से आराम से आप समझ लेंगे कि जो हमारा देश है इससे तो आराम से हमारा सार्थक अर्थ निकलेगा ही आ, और सॉरी हाँ इससे देखिए, ठीक, और यहाँ पे हमारा जो हो जाएगा वी, तो वी जो हो जाएगा हमारा यही तो हमारा उपसर्ग जाकर बन जाएगा। यहाँ पे निषेध है तो इसमें हमारा नी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद निवारण, निवारण, ठीक है, इसमें हमारा क्या हो जाएगा आप बताइए। इसमें हमारा अगर आप यहाँ पे अगर देखते हैं तो इसका हमारा क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा नी हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे होंगे। तो चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल को और देखते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है आपका पराजय, क्या लिखा है पराजय। तो इसको आप अगर दो भागों में खंडित करते हैं और इस चार्ट को अगर आपको मैं बता दूं, अगर आपके दिमाग में यह चार्ट अगर इसमें जितने भी हम शब्द इस अवयव अव्यय चुनकर आपको यहाँ पे दिए हैं, प्रस्तुत किए हैं इस चार्ट में, अगर इसको आप आसानी से अपने दिमाग में रखते हैं तो यहाँ पे देखिएगा आप आसानी से यहाँ पे खंडित कर लेंगे। देखिए यहाँ पे परा, परा का कोई अर्थ है बाबू? कुछ अर्थ है ही नहीं, बनता ही नहीं और बनेगा भी नहीं। और यहाँ पे जैसे ही आप जय जोड़ेंगे, जय इसके साथ, तो देखिए जय का तो अर्थ है ना स्टूडेंट, जय, जय और विजय, इसका अर्थ है, आप समझ रहे होंगे मेरे बात को, जय का अर्थ है, लेकिन इस परा का कुछ अर्थ नहीं निकल कर आ रहा है, कुछ अर्थ निकल कर नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब यही है कि हमारा जो होगा वह यही होगा, क्या उपसर्ग होगा, यही हमारा उपसर्ग होगा। मैं अब कोशिश कर रहा हूँ कि आपको पूरे अच्छे से अच्छे तरीके से समझा सकूँ। शायद मुझे ऐसा उम्मीद भी है कि मेरे प्यारे स्टूडेंट आप समझ भी रहे होंगे। तो देखिए देखते हैं उसके बाद प्रति देखते हैं, प्रति वर्ष। बाबू देखो प्रति वर्ष, आप जैसे ही इस शब्द को सुनोगे ना और आपके नज़र के सामने यह शब्द आएगा तो आप फट से ही इस वर्ष को अलग कर लेना, इस वर्ष को अलग कर लेना, क्योंकि आप जानते हो बाबू कि वर्ष से हमारा कुछ ना कुछ अर्थ निकलता है, लेकिन वर्ष को आप अलग करोगे और जो बचेगा हमारा यहाँ पे प्रति, और इसको अलग करोगे तो झट से अगर आप उस चार्ट को याद रखोगे तो आपके माइंड पे आएगा, आपके मस्तिष्क जो है उसके पटल पे आएगा कि हाँ भाई ये तो हमारा अवयव है और इसको हम याद रखें कि यह हमारा उपसर्ग है। तो आप पूरे हंड्रेड परसेंट क्या एक सौ दस परसेंट आप कॉन्फिडेंस में हो जाओगे और इसको आसानी से टिक करके आओगे कि हाँ प्रति वर्ष में हमारा प्रति उपसर्ग है। समझ गए, प्रति वर्ष में प्रति उपसर्ग है। उसके बाद देखिए सुगम, सुगम, तो देखिए इसमें हमारा सु जो है हमारा प्रत्यय है, उपसर्ग है, सॉरी उपसर्ग है। अगर कभी-कभी मैं मिस कर जा रहा हूँ, प्रत्यय बोल दे रहा हूँ, तो आप इसमें अभी उपसर्ग को ही लेकर चलेंगे, ठीक है, क्योंकि जब मैं प्रत्यय पढ़ाने लगूंगा मैं खुद ही बता दूंगा, ठीक है। सुयोग, योग से आप जानते हैं, नहीं बोलता है आपको, कभी-कभी किसी ने बोला होगा तुम किस योग हो बता दो मुझे, तो देखो योग से कुछ ना कुछ अर्थ निकला, तो यह तो ठीक है, लेकिन हमारा सु जो है इससे कुछ अर्थ नहीं निकल रहा है, तो क्या तो इसको आप आराम से मान सकते हैं कि यह हमारा उपसर्ग है, ठीक है। सम्मानित, अब देखो स्टूडेंट यहाँ पे तो फंस जाओगे ना, लेकिन मैं हूँ और इस लेक्चर को अगर अटेंड करते हो अच्छे से आप, तो सच में आप नहीं फंसोगे। देखो कैसे मैं बताता हूँ, देखो क्या लिखा है, सम्मान, सॉरी नित नहीं हो, सम्मान लिखा है, ठीक है। लेकिन चलिए मैं लेकर आता हूँ आपको इस चार्ट पे, आप खोजो उससे रिलेटेड कोई यहाँ पे आपको अवयव दिख रहा है या नहीं दिख रहा, दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे सम लिखा है, लिखा है तो देखो यहाँ पे, देखो आ जाओ, देखो सम्मान, तो यहाँ पे मान अलग करो और सम यहाँ पे अलग करो, तो देखो इससे तो कोई अर्थ नहीं निकलता, लेकिन मान से तो अर्थ निकलता है ना, देख लीजिए। उसके बाद संसार, ठीक है, संसार, तो इसमें क्या प्रत्यय होगा, सॉरी सॉरी मेरे स्टूडेंट, उपसर्ग होगा। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे, क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे? मुझे उम्मीद है कि आप इसका आंसर ज़रूर देंगे मुझे, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए आते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पे, और एग्जाम्पल के जस्ट बाद हम लोग प्रत्यय को शुरू कर देंगे पढ़ना, और प्रत्यय को देख करके इस लेक्चर को, इस सेशन को हम लोग अच्छे से कंप्लीट कर देंगे। मेरे प्यारे स्टूडेंट ज़रा गौर से आप देखिएगा, इसमें हम आपको बताते हैं। देखिए अत्यधिक, क्या मेरे बाबू देखना यहाँ लिखा है कि अत्यधिक लिखा है। स्टूडेंट ज़रा ध्यान से सुनना, अत्यधिक जब लिखा है तो क्या यहाँ से आप अलग करोगे तो अलग दो भागों में अगर खंडित करोगे तो क्या धीक अलग करोगे कि इसमें से आप धीक अलग करोगे। अच्छा यहाँ से आ जाओ, यहाँ से अगर धीक अलग करोगे प्यारे स्टूडेंट और अत्यय, क्या इसका इस दोनों खंडन का कोई अर्थ निकल रहा है? नहीं निकल रहा है, नहीं निकल रहा है ना। तो देखो इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि अगर आप इस चार्ट को याद रखते हैं, किसको बापू, इसको, किसको, यहाँ देखो, इसको अगर याद रखते हैं तो आप आसानी से, मैं बोल रहा हूँ ना, एक भी ऐसा आपके जो एग्ज़ाम में आने वाले हैं उपसर्ग से रिलेटेड क्वेश्चन आप नहीं छोड़ कर आओगे। देखो अत्यधिक, अत्यधिक, तो देखो धीक जो है हमारा यहाँ पे अधि, सॉरी धीक नहीं अधि है, अत्यधिक में हमारा अधि उपसर्ग है, ठीक है। अत्यधिक में हमारा अधि उप नहीं मेरे स्टूडेंट, अधिक नहीं होगा, यहाँ पे अति होगा, ठीक है, अति होगा, ठीक है। उसके बाद देखो हमारा अभ्यास है, ठीक है, अभ्यास है, तो अभी हमारा इसमें उपसर्ग होगा, अभिधन, अभिधन यास, ठीक है, अयास होगा, ठीक है। और देखो अभिमान, देखो इसमें तो आराम से आप दो भाग में खंडित कर सकते हैं, अभिधन मान, मान मतलब आप समझ रहे होंगे, और अभी हमारा उपसर्ग हो जाएगा। अध्यक्ष, अध्यक्ष में हमारा कौन सा उपसर्ग है, तो यहाँ पे अगर आप चार्ट में देखोगे तो अध्यक्ष में हमारा क्या आ जाएगा स्टूडेंट, देखना जरा मुझे, हम आपको बता दें अध्यक्ष में हमारा अधि उपसर्ग आएगा। क्या? अधि उपसर्ग आएगा। और इसके साथ साथ मैं आपको एक होमवर्क देता हूँ, आप मुझे इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, क्या यह तीन जो बच्चा आपका, यह तीन जो बच्चा आपकी होमवर्क है, ठीक है, क्या है, होमवर्क है, और मुझे कमेंट ज़रूर करेंगे, इसको मैं देखूंगा, और ठीक है। और जो जो स्टूडेंट अगर बताते हैं, मैं, मैं बता दूं उनसे ज़रूर उम्मीद रखूंगा कि वह CHS में ज़रूर सेलेक्ट, सेलेक्ट होंगे और हमारे Siksha Hub चैनल का, आ, जो भी होगा वह आपको मान सम्मान भी बढ़ेगा, ठीक है, और उनके भी मान सम्मान बढ़ेगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि सच में आप सीरियस होकर पढ़ो, ताकि आपके साथ साथ मेरा भी कुछ पहचान बन जाए। क्या आपके साथ साथ मेरा भी कुछ पहचान बन जाए तो यह अच्छा है, क्योंकि मैं बता दूं एक स्टूडेंट के कारण ही एक टीचर का पहचान बनता है, ना कि, हम्म, स्टू-, टीचर के कारण किसी स्टूडेंट का। ओके, चलिए चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मुझे उम्मीद है कि इसको आप होमवर्क में ज़रूर करेंगे और मुझे कमेंट ज़रूर देंगे, ठीक है। अब बाबू वहाँ पे हमारा तो उपसर्ग कंप्लीट होता है। क्या कंप्लीट होता है? तो प्यारे स्टूडेंट मुझे बताओ, उपसर्ग मैं आपको पढ़ाया, आपको लेक्चर कैसा लगा और क्या सच में उपसर्ग आपको अच्छा लगा? तो प्लीज़ अगर अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए फटाक से और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं प्यारे स्टूडेंट, किसको? उपसर्ग नहीं बाबू, प्रत्यय को शुरू करते हैं। और प्रत्यय को हम लोग अच्छे से कंप्लीट करते हैं ताकि उपसर्ग और प्रत्यय हंड्रेड परसेंट आपका क्लियर हो जाए और इसमें कोई कंफ्यूजन आपका ना बचे, ठीक है। तो चलिए एक एक करके प्रत्यय को भी फिनिश करते हैं। देखिए सबसे पहले जानते हैं कि हमारा प्रत्यय यानी कि प्रत्यय किसे कहते हैं, प्रत्यय क्या है। देखिए प्रत्यय ऐसा शब्दांश होते हैं जो किसी भी सार्थक मूल शब्द के अंत में जुड़कर उसका अर्थ या भाव बदल देते हैं। बाबू देखो, उपसर्ग भी किसी का, किसी शब्द में जुड़कर उसका अर्थ बदल देता है या भाव, लेकिन यहाँ पे प्रत्यय भी बदलता है। लेकिन अंतर सिर्फ बाबू इतना ही है कि उपसर्ग हमारे शब्द के आगे आता है और प्रत्यय हमारे शब्द के पीछे आता है। ठीक है मेरे प्यारे स्टूडेंट, समझ रहे होंगे? हाँ, चलिए तो एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। देखिए, सफल धन या सफल जोड़ता यानी कि सफलता। बाबू देखो, सफल से कुछ अलग ही इसका अर्थ और भाव प्रस्तुत हो रहा है, लेकिन मेरे प्यारे स्टूडेंट अगर सफलता को आप देखते हो तो इससे अलग ही भाव या जो अर्थ है अलग ही प्रस्तुत हो रहा है। तो ता जो है हमारा, यही हमारा प्रत्यय है और इसका प्रत्यय का भी कोई कुछ अर्थ नहीं होता है। ठीक है, यह बिना अर्थ के होते हैं। तो देखिए ता भी है, यह ता हमारा प्रत्यय है और यह शब्द में जुड़कर इस एक नया शब्द बनाकर इसके भाव और अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं और कुछ अलग रूप से प्रस्तुत करते हैं। जैसे कि अच्छा में अगर आप जोड़ोगे ई को तो देखो अच्छा से तो कुछ अलग भाव उत्पन्न हो रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर ई जोड़ देते हैं आप तो देखिए यहाँ पे अच्छाई, ज़रा बोलकर फील करने का कोशिश करेंगे तो आप समझ पाएंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं और इसको एक एक करके हम आसानी से समझेंगे। मेरे प्यारे स्टूडेंट, यहाँ पे ज़रा आप ध्यान से सुनेंगे। देखिए, हम बता दें बाबू आपको कि हमारा प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं बाबू? तो दो प्रकार के होते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि यह पेन का कलर आपको नहीं दिख रहा होगा, चलिए ये दिखेगा। देखिए हमारे प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक है हमारा कृत प्रत्यय और एक हमारा तद्धित प्रत्यय। मेरे प्यारे स्टूडेंट, इस पे आप ध्यान नहीं देंगे क्योंकि आपकी एग्ज़ाम के लेवल का यह नहीं है। बस इतना जानिए कि प्रत्यय हमारे दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कृत प्रत्यय और एक होता है हमारा तद्धित प्रत्यय। मेरे प्यारे स्टूडेंट, कृत प्रत्यय हमारे क्रिया से बनते हैं और तद्धित प्रत्यय हमारे संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से बनते हैं। इसे ज़रूर नोट करेंगे आप और इस प्रत्यय को हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे और समझेंगे और एक एक पॉइंट को आपको क्लियर कर देंगे। और मुझे ऐसा लगता है मेरे बाबू कि आपको एक भी ऐसा पॉइंट नहीं छोड़ेंगे आपके लिए कि आपको वहाँ डाउट का सामना करना पड़े। अगर हो भी जाता है तो मुझसे बेझिझक कमेंट या मेरे पर्सनल जो भी हमारा है व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम पे मैसेज करके हमसे आप उसका सॉल्यूशन भी प्राप्त कर सकते हैं। ओके, तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, दे दिया हूँ। अगर आप जुड़ना चाहते हैं मेरे सोशल मीडिया हैंडल से तो आप आसानी से मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास मेरा व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ से अपने डाउट का सॉल्व करा सकते हैं जब चाहें तब। ठीक, तो चलिए पहले देखते हैं हम लोग कृत प्रत्यय को। देखो कृत प्रत्यय किसे कहते हैं। देखो सब तो प्रत्यय है, लेकिन प्रत्यय में भी कैटेगराइज किया गया है, बांटा गया है, लेकिन उपसर्ग में नहीं बांटा गया। तो देखिए ऐसे शब्दांश जो क्रिया यानी कि धातु, क्रिया या धातु की साथ लगाए जाते हैं उसे कृदंत या कृत प्रत्यय कहते हैं। समझ रहे हैं क्रिया किसे कहते हैं? बाबू बता दो आपकी क्रिया किसे कहते हैं, नहीं मालूम। मुझे उम्मीद है कि अगर आप मेरे पिछले वाले सारे लेक्चर को देखेंगे तो क्रिया आपका क्लियर होगा, कंप्लीट होगा, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप रिवीजन करते रहें ताकि आप नहीं भूल सकें। देखिए कर्ता के द्वारा जो कार्य किया जाता है वही हमारा क्रिया है। कर्ता के द्वारा जो कार्य किया जाता है वही हमारा क्या है, क्रिया है, ठीक है। और धातु क्या है, धातु जैसे आप इसको देखते हैं ना, यह हमारा धातु है, ठीक है, समझ रहे होंगे। तो इस पे आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है कि धातु क्या है, ठीक है। चलिए हम आपको बता देंगे, आप समझ लेंगे। तो मेरे ऊपर विश्वास कीजिए और मेरे साथ जुड़कर आप अपना स्टडी कीजिए, ठीक है। ये सबसे पहला बात है हमारा लड़का। देखिए लड़का जो है यह क्या है, देखिए लड़, लड़ क्या है हमारा, आका, लड़ आका, लड़ जोड़ आका, आका हो गया जो हमारा प्रत्यय हो गया, क्या आका जो हो गया हमारा प्रत्यय हो गया। और लड़ जो हो गया हमारा यह क्या हो जाएगा, क्रिया। इसमें अगर हम ना जोड़ देते हैं, ना जोड़ देते हैं तो यह हमारा बन जाएगा धातु। क्या यह हमारा टोटल बन जाएगा धातु, लड़ना, ल, हाँ लड़ना, यह हमारा धातु बन जाएगा, समझ रहे हैं। तो यह हमारा क्या हो जाएगा, कृत प्रत्यय होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा यहाँ पे चढ़ाई, चढ़ जोड़ आई है, ठीक है, यहाँ पे चढ़ जोड़ आई है, यहाँ पे चढ़ाई, यह आई हमारा क्या है, प्रत्यय है। और चढ़ जो है इसमें अगर हम लोग ना जोड़ लेते हैं, चढ़ना, यह हमारा क्या हो जाएगा, यह हमारा धातु हो जाएगा, क्रिया हो जाएगा। समझ रहे हैं आप मेरे बात को, मुझे उम्मीद है समझ रहे होंगे। जैसे यहाँ पे देखेंगे बहाव, बह जोड़ आव, यहाँ पे अगर आप ऐसा ही जोड़ जोड़ कर देखेंगे तो इससे कुछ ना कुछ अर्थ जरूर इसका निकलेगा। लिखावट, लिखावट लिख जोड़ आवट, यहाँ पे न जोड़ देंगे तो लिखना हो जाएगा और लिखना हमारा धातु हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे चिकनाहट, चिकना जोड़ आहट, आहट क्या है हमारा प्रत्यय है। चलता, चल जोड़ता, ठीक है, यहाँ पे न जोड़ देंगे तो हमारा हो जाएगा चलना। देख कर, तो यहाँ पे देख जोड़ कर देखना।
देखिए स्टूडेंट, इसको भी आपको दो भागों में कैटेगराइज करना है और दो भागों में तोड़कर आपको आराम से प्रत्यय निकालना है उपसर्ग के तरह ही। लेकिन उपसर्ग में आप आगे देखते थे, लेकिन प्रत्यय में आप पीछा देखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है तद्धित प्रत्यय। देखिए ऐसे प्रत्यय जो किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि के अंत में जुड़कर नए शब्द बनाते हैं। देखिए मुझे उम्मीद है कि आप संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण जानते होंगे। अगर नहीं जानते होंगे तो आपको यह समझ में नहीं आएगा। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के अंत में जोड़ जोड़कर ये नए शब्द बनाते हैं, उन्हीं को हम लोग तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे कि लकड़हारा। अब बाबू आप बताओ लकड़हारा, अब आप कोशिश करोगे यहाँ से दो भागों में खंडित करने का, लकड़ जोड़ हारा, तो बाबू लकड़, लकड़ का कोई अर्थ है? कुछ अर्थ नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे आपका हो जाएगा लकड़ी, लकड़ी जोड़ हारा। तो देखो लकड़ी से तो अर्थ निकल रहा है, और लकड़ी हमारा क्या है? यह एक संज्ञा है, ठीक है। लकड़ी हमारा यह एक संज्ञा है, तो आप समझ रहे होंगे। तो देखिए यह संज्ञा में हमारा जुड़ा है क्या? प्रत्यय। प्रत्यय क्या है हमारा? हारा, और जुड़कर एक नया अर्थ दे रहा है, तो दे रहा है, ठीक है। सुनार, तो आप सुन, सुन जोड़ नार करेंगे तो ऐसा नहीं है, यह गलत हो जाएगा। तो सोना जोड़ आर होगा, ठीक है, सोना, सोनार हो जाएगा। रसोईया, रसोई जोड़ ईया हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद लालची, लालच जोड़ ई, लालची, ठीक है। चलिए ऐसे ही हमारे यहाँ पे प्रत्यय भी हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। और स्टूडेंट अगर आपको समझ में आया होगा तो एक प्यारा सा कमेंट मुझे ज़रूर करेंगे, और वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो क्या स्टूडेंट आप लोगों को उपसर्ग और प्रत्यय समझ में आया या नहीं आया? और जो भी प्रॉब्लम है, जो भी क्वेरी है, आप मुझे कमेंट में ऐसे ही बताते रहें। हर टॉपिक को आपका जो है वह टॉपिक हम आपके क्लियर करेंगे, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। और रहा बात कुछ और टॉपिक बचे हैं उसको कंप्लीट करके हम लोग जस्ट ही मैथ की क्लासेस को शुरू करने वाले हैं। तो मैथ की क्लासेस की बहुत ज़्यादा डिमांड और इंग्लिश की, इसको भी अब तुरंत ही इस क्लासेस को हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। तो स्टूडेंट आज के लेक्चर में बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।